Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज हम बात करने वाले हैं टीचिंग एंड रिसर्च एप्टीट्यूड को जो हमने पहले छोड़ रखा था उसी को कंटिन्यू करने वाले हैं। बेसिकली इससे पहले फोर पार्ट हो चुके हैं और आज से फिफ्थ पार्ट को हम कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। सो, इससे पहले ये वीडियोस को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को मैं कुछ बता देना चाहती हूँ। बेसिकली मैंने आपको बोला था कि मैं एक नए टीचर को अपॉइंट करूँगी जो स्पेशली आपको पेपर वन को पढ़ाएंगे, बट मैंने बात भी करी थी और वो रेडी भी हो गए थे और काफ़ी सारा काम उन्होंने कर भी लिया था, बट उनके घर पे कुछ प्रॉब्लम्स हो गई थी, कुछ हेल्थ इश्यूज़ थे और बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी जिसकी वजह से वो वीडियोस को नहीं कंटिन्यू कर पाए। तो इसी वजह से अभी के लिए ये सारे वीडियोस जो भी हैं वो मैं ही अपने खुद ही मैं बनाऊंगी जब भी मुझे टाइम मिलेगा, और मैं कोशिश करूँगी कि आपके एग्ज़ाम तक एटलीस्ट टीचिंग एप्टीट्यूड वाला पोर्शन मैं कंप्लीट कर पाऊँ, ठीक है। सो, इस सारे जितने भी टीचिंग वाले वीडियोज़ होंगे, पेपर वन के जितने भी वीडियोज़ होंगे वो अभी से मैं ही कंटिन्यू करूँगी, क्योंकि मैं फिर से नहीं चाहती कि पिछली बार की तरह जो अभी तक हो रहा था तो इस वजह से वीडियोज़ नहीं आ पा रहे थे, तो यही चीज़ वापस से रिपीट हो, तो इसी वजह से ये सारे वीडियोज़ मैं ही अभी से कंटिन्यू करूँगी, ठीक है। तो अभी स्टार्ट कर लेते हैं और आज हम बात करने वाले हैं टीचिंग एप्टीट्यूड के फिफ्थ पार्ट की, और यहाँ पर हम देखेंगे basic requirements and principles of teaching के बारे में, ठीक है। सो अभी स्टार्ट कर लेते हैं और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, उससे पहले यहाँ पर ये हमारी वेबसाइट है, यहाँ पर विजिट करिएगा तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारा कंटेंट मिलेगा आपकी नेट की एग्जाम की प्रैक्टिस के लिए, तो यहाँ पर आप जा सकते हैं। और यहाँ पर अभी हम बात करें बेसिक रिक्वायरमेंट्स की, तो टीचिंग की जो बेसिक रिक्वायरमेंट होती हैं तो उसमें जो टीचिंग होती है तो सबसे पहले वो डायनेमिक होती है नेचर में, तो उसकी वजह से कोई इसमें जो टाइम है, जो प्लेस है, उसके अकॉर्डिंग चीज़ें चेंज होती रहती हैं, कोई एक फ़िक्स चीज़ नहीं रहती है कि यही आपकी रिक्वायरमेंट होंगी, ठीक है। तो ये चीज़ें आपकी टाइम के अकॉर्डिंग, आपकी प्लेस के अकॉर्डिंग चीज़ें, इन्वायरमेंट किस तरह से है तो उस पर आपका डिपेंडेंट होता है, तो उसके अकॉर्डिंग ही आपकी चीज़ें चेंज होती रहती हैं। उसके अलावा जो टीचर है वो अपने पर्टिकुलर सब्जेक्ट में उसको प्रोफेशनलिज्म होनी चाहिए, वो बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए अपने सब्जेक्ट में, क्योंकि जब तक वो परफेक्ट नहीं होगा तब तक सामने वाला अगर आपका स्टूडेंट आपसे कोई क्वेश्चन करे तो आप उसका आंसर उतने अच्छे से नहीं दे पाओगे, आप उतने अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाओगे अपने स्टूडेंट को, जिसकी वजह से स्टूडेंट को उतनी अच्छी नॉलेज नहीं आ पाएगी, ठीक है। तो इस वजह से टीचर का अपने पर्टिकुलर सब्जेक्ट में प्रोफेशनलिज्म होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। साथ में टीचर का और लर्नर का दोनों का अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड डिवोशन ज़रूरी है। सब्जेक्ट ज़रूरी नहीं है यहाँ पर, अगर कोई टीचर कुछ पढ़ा रहा है तो यहाँ पर टीचर के पूरा पूरा डिवोशन होना चाहिए टीचिंग के साइड में और लर्नर का पूरा डिवोशन होना चाहिए उन चीज़ों को सीखने की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पर जब तक दोनों का कोरिलेशन प्रॉपरली नहीं बनेगा तब तक टीचिंग का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। तो इस वजह से टीचर और लर्नर दोनों का डिवोशन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसके साथ में यहाँ पर सुटेबल इन्वायरमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। अगर कोई पढ़ा रहा है, कोई पढ़ रहा है, तो उस कंडीशन में जो इन्वायरमेंट होता है वो भी बिल्कुल डिसिप्लिन मैनर में बिल्कुल शांतिपूर्ण होना चाहिए। तो इस वजह से सुटेबल इन्वायरमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। उसके अलावा टीचर स्टूडेंट रिलेशनशिप बहुत रिक्वायरमेंट है, क्योंकि अगर मान लीजिए टीचर स्टूडेंट को पसंद नहीं करता है या फिर स्टूडेंट टीचर को पसंद नहीं करता है, तो उस कंडीशन में आपका दोनों के जो टीचिंग है वो उतना प्रॉपरली उतने अच्छे से हो नहीं पाएगी। पहली बात तो ये कि टीचर को स्टूडेंट पसंद नापसंद करने का कोई मतलब नहीं होना चाहिए और स्टूडेंट को भी पसंद नापसंद करने का कोई मतलब नहीं होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर टीचर पढ़ा रहा है और स्टूडेंट पढ़ रहा है, तो दोनों को अपने अपने काम से वो रखना चाहिए। और उसके अलावा जो टीचिंग है उसको ग्रास्प करने की कोशिश करनी चाहिए, बट फिर भी यहाँ पर दोनों को ही बहुत ही माइल्ड वे में अपना बिहेवियर रखना चाहिए ताकि दोनों ही एक दूसरे को समझ सकें। टीचर जो कह रहा है वो उसकी बातों को समझ सके एक लर्नर, और लर्नर क्या कहना चाह रहा है वो आपका टीचर आपको प्रॉपरली समझ सके। तो यहाँ पर टीचर स्टूडेंट की रिलेशनशिप परफेक्ट होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये अच्छी नहीं होगी तो टीचिंग वहाँ पर उतनी परफेक्ट तरीके से, उतनी अच्छे तरीके से नहीं हो पाएगी, ठीक है। साथ में यहाँ पर स्टूडेंट का डिसिप्लिन भी बहुत ही ज़्यादा रिक्वायर्ड होता है, क्योंकि अगर स्टूडेंट डिसिप्लिन मैनर में नहीं बैठेगा, जो भी टीचर पढ़ा रहा है आपको वो प्रॉपरली नहीं सुनेगा, उसको नहीं समझेगा, तो यहाँ पर भी आपकी टीचिंग उतनी एफिशिएंट वे में नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये थे आपके कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स, और अभी हम आगे मूव करते हैं और यहाँ पर भी आपके कुछ और बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं। सो बेसिकली यहाँ पर जो आपके रिक्वायरमेंट है, तो यहाँ पर जो एनवायरनमेंट होता है बेसिकली उसको हम तीन वेरिएबल्स के बेसिस पर उसको हम क्लासीफाई कर सकते हैं, और ये आपका इंटरेक्शन के बेस पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो तीन वेरिएबल्स क्या है, पहला आता है इसमें आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल, सेकेंड है आपका डिपेंडेंट वेरिएबल और थर्ड है आपका इंटरवीनिंग वेरिएबल्स, ठीक है। तो अभी इन वेरिएबल्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर अभी हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि स्टूडेंट डिपेंड होता है टीचर पर, लर्निंग के टाइम पर जो एक स्टूडेंट होता है वो अपने टीचर पर डिपेंड होता है, क्योंकि टीचर चीज़ों के बारे में जो भी सब्जेक्ट है उसकी नॉलेज दे रहा है अपने स्टूडेंट को, तो इस वजह से स्टूडेंट इस टाइम पर टीचर पर डिपेंडेंट है। तो इस तरह की जो आपकी, अ, जो लर्निंग होती है, तो यहाँ पर जो स्टूडेंट है उसको एज्यूम किया जाएगा डिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक है।
क्योंकि यहाँ पर स्टूडेंट टीचर पर डिपेंडेंट है तो इसी वजह से स्टूडेंट को हम एज्यूम करेंगे आपका डिपेंडेंट वेरिएबल। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो teachers are in a position to manipulate the behaviour of student and hence teachers are considered as independent variables. तो यहाँ पर जो टीचर होते हैं वो स्टूडेंट के बिहेवियर में चेंजेस लाने के लिए काम करते हैं, उनको चीज़ों को सिखाने के लिए काम करते हैं। तो यहाँ पर टीचर एक तरह से स्टूडेंट को अपने अकॉर्डिंग उनके बिहेवियर में चेंजेस ला रहे हैं, मतलब कि टीचर जो है स्टूडेंट को नई नई चीज़ें के बारे में सिखा रहे हैं। तो इस वजह से जो टीचर है वो स्टूडेंट पर या किसी भी अदर चीज़ पर डिपेंडेंट नहीं है इस टाइम पर। तो इस वजह से जो आपका टीचर हो जाता है वो आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें टीचिंग मेथड जो होता है तो यहाँ पर teaching instructional facilities and motivational techniques which also facilitate the teaching learning process are termed as intervening variables. तो यहाँ पर जो टीचिंग मेथड्स होते हैं, टीचिंग इंस्ट्रक्शनल फैसिलिटीज़ होती हैं और जितनी भी मोटिवेशनल टेक्निक्स होती हैं, तो ये सारी की सारी चीज़ें आपकी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को करने के लिए, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को फैसिलिटेट करने के लिए रिक्वायर्ड होती हैं। तो इसी वजह से इस चीज़ को जो आपकी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है इसको हम बोलते हैं इंटरवेनिंग वेरिएबल्स। ठीक है, सो आई होप यहाँ तक आपको जो वेरिएबल्स हैं और जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं टीचिंग की वो अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। बाकी इसके अलावा जो हम ऑलरेडी फोर पार्ट्स कवर कर चुके हैं तो उसी की कॉन्टिन्यूएशन में है ये वाला वीडियो, तो इस वजह से हो सकता है आपको कुछ कहीं पर डाउट आ रहा हो, तो इसके लिए आप प्रीवियस वीडियो देख लीजिएगा, तो वहाँ से आपके सारे डाउट्स अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, सो ये हो गया। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं जो आपका टीचिंग प्रोसेस है वो एक तरह से डायनेमिक इन नेचर है। तो ये आपकी बेसिकली तीन कैटेगरीज में हम क्लासीफाई कर सकते हैं, जिसमें पहला आता है आपका बाईपोलर प्रोसेस। बाईपोलर प्रोसेस मतलब कि टीचिंग एक तरह से आपकी बाईपोलर प्रोसेस है। बाईपोलर प्रोसेस का मतलब जहाँ पे दो चीज़ों का इन्वॉल्वमेंट हो। ठीक है, अब यहाँ पे दो चीज़ कौन-कौन सी होंगी, एक होगी आपकी टीचर और दूसरा होगा आपका लर्नर। ठीक है, जो अगर हम बेसिक टीचिंग की बात करें तो वहाँ पर दो चीज़ों की मेन रिक्वायरमेंट होती है, टीचर और लर्नर की। तो जब आपके सिर्फ दो ही लोगों की रिक्वायरमेंट होगी, एक आपका टीचर होगा, एक आपका लर्नर होगा, तो यहाँ पर जो टीचिंग की प्रोसेस हो रही है तो ये आपकी बाईपोलर प्रोसेस कहलाएगी। ठीक है, यहीं पर अगर हम ट्राईपोलर की बात करें तो यहाँ पर टीचर होगा, यहाँ पर लर्नर होगा और यहाँ पर जो आपकी नॉर्मल एनवायरनमेंट होता है वो इंक्लूडेड होगा। ठीक है, तो यहाँ पर तीन चीज़ों का इन्वॉल्वमेंट हो गया। ट्राई का मतलब थ्री, बाई का मतलब टू एंड क्वाड्री का मतलब फोर। तो जब हम ट्राईपोलर प्रोसेस की बात करेंगे तो यहाँ पर आपका टीचर होगा, यहाँ पर आपका लर्नर होगा और यहाँ पर साथ में आपका इन्वायरमेंट भी होगा।
तो ये हो गया आपका ट्राईपोलर प्रोसेस। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्वाड्रीपोलर प्रोसेस की, तो यहाँ पर चार चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी। तो ऑब्वियस सी बात है कि इस प्रोसेस में आपका एक चीज़ और इंक्लूड होगी, और वो क्या हो सकती है। तो यहाँ पर हमने टीचर की बात कर ली, यहाँ पर हमने लर्नर की भी बात कर ली, यहाँ पर हमारा एनवायरनमेंट जो है वो भी इंक्लूड हो चुका है। तो साथ में यहाँ पर जो अब नेक्स्ट चीज़ जुड़ेगी वो हो जाएंगी आपकी क्यूरिकुलम एक्टिविटीज़, ठीक है। तो यहाँ पर जब ये चारों चीज़ें ऐड हो जाती हैं तो ये आपका क्वाड्रीपोलर प्रोसेस कहलाती है। और ये प्रोसेस पहले स्टार्टिंग होती है आपकी टीचिंग की, आपकी जो लर्निंग की स्टार्टिंग होती है वो बाईपोलर से स्टार्ट होती है, then tripolar and then quadripolar. तो इस तरह से आपकी टीचिंग बढ़ती जाती है, क्योंकि आपके धीरे धीरे करके यहाँ पर टीचिंग स्टार्ट होगी टीचर और लर्नर से, फिर साथ में इन्वायरमेंट भी उसमें रिलेटेड होगा, क्योंकि इन्वायरमेंट से काफ़ी सारी चीज़ों को हम सीखते हैं। अब इसके साथ में जब हम और बड़े होते हैं तो हमको और चीज़ों को सीखना होता है, तो उसके लिए जो हमारी क्यूरिकुलम एक्टिविटीज़ होती हैं वो हमको बहुत कुछ सीखने में हेल्प करती हैं। तो इस तरह से ये आपकी तीन तरह की लर्निंग, आपकी टीचिंग हो जाती है, bipolar process, tripolar process and quadripolar process, ठीक है। तो I hope यहाँ तक आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। और अभी हम आगे मूव करते हैं और यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं कुछ ऐसे टर्म्स की जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर क्या है, पहले तो है आपका वर्टिकल टीचिंग। तो वर्टिकल टीचिंग का क्या मतलब होता है, पहले वर्टिकल टर्म को समझिए। वर्टिकल का मतलब होता है जो इस तरह की चीज़ें होती हैं जो आपकी वर्टिकली होती हैं। तो यहाँ पर जब हम इसको टीचिंग से रिलेट कर रहे हैं तो यहाँ पर स्टूडेंट को किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक की वर्टिकली नॉलेज होगी। वर्टिकली नॉलेज का क्या मतलब होगा, उसका पूरा डिटेल में नॉलेज होगी, उसका पूरा डीप नॉलेज होगी, ठीक है। तो इस चीज़ को हम वर्टिकल टीचिंग कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर ऊपर से लेकर के नीचे तक का पूरा वर्टिकली एक टॉपिक के अंदर, दूसरे टॉपिक, दूसरे टॉपिक के अंदर, तीसरा टॉपिक, तीसरे टॉपिक के अंदर, चौथा टॉपिक, और इस तरह से हम एक चीज़ से लेकर के काफ़ी सारी चीज़ों को सीखते जाते हैं, उनको समझते जाते हैं। तो इस तरह की टीचिंग को वर्टिकल टीचिंग कहते हैं। और यहाँ पर स्टूडेंट में leads to deep knowledge for the particular topic, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें हॉरिजॉन्टल टीचिंग की, तो हॉरिजॉन्टल टर्म का अगर हम समझें तो हॉरिजॉन्टल आपका इस तरह से होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो टीचिंग इस तरह की होती है तो वहाँ पर बहुत डीप नॉलेज नहीं होती है, अपर सरफेस की नॉलेज होती है और यहाँ पर काफ़ी सारे एरियाज़ को कवर किया जाता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर हम जो वर्टिकल टीचिंग थी तो यहाँ पर हमने एक टॉपिक को पकड़ा था और उसी के अंदर से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स निकल के आ रहे थे उन सभी टॉपिक को एक एक करके हम कवर करते हुए चल रहे थे। हम एक टॉपिक से बहुत अंदर तक जाते हुए चले जा रहे थे, तो वो हमने बोला था वर्टिकल टीचिंग। हॉरिजॉन्टल में क्या है, ये वो अपर सरफेस पे स्प्रेडेड रहती है, क्योंकि जो जितने भी आपके बहुत सारे टॉपिक्स यहाँ पर कवर हो जाते हैं, लेकिन सिर्फ हमको उसकी अपर नॉलेज होती है, पूरा डीपली नॉलेज नहीं होती है। तो यहाँ पर क्या होता है, More areas spreading over several topics instead of going deeper into one topics are covered. मतलब यहाँ पर किसी पर्टिकुलर टॉपिक के डीप में जाने की बजाय उस पर्टिकुलर टॉपिक का बेसिक क्या मतलब है, बेसिक क्या नॉलेज है, बेसिक क्या रूल है, वो मतलब ओवरऑल बेसिक जो चीज़ें होती हैं उनको समझते हैं हर टॉपिक से रिलेटेड। तो इस तरह की टीचिंग को हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल टीचिंग। और जैसे कि आप इसको ये समझ पा रहे हैं, ये हॉरिजॉन्टल होता है तो मतलब कि किसी भी टॉपिक की अपर सरफेस के बारे में नॉलेज लेना और बहुत सारे जो आपके एरियाज़ होते हैं उसको कवर करना, तो इस तरह की टीचिंग को हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल टीचिंग। ठीक है, सो आई होप यहाँ तक आपको वर्टिकल टीचिंग और हॉरिजॉन्टल टीचिंग अच्छे से क्लियर हो गया होगा। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं और अभी हम यहाँ पर कुछ और टर्म्स हैं उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी यहाँ पर दो टर्म हैं, ट्रेनिंग और टीचिंग। तो अब इनमें क्या डिफरेंस है ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आपको इसमें डिफरेंस समझ में आएगा तब आपके एग्जाम में अगर कोई इस तरह का क्वेश्चन बन के आएगा तो वहाँ पर आप उसको डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे आराम से। ठीक है, तो ट्रेनिंग का क्या मतलब होता है? Training is to equip candidates with specific और जॉब रिलेटेड और टेक्निकल स्किल्स। मतलब कि ट्रेनिंग क्या है, कोई पर्टिकुलर जॉब है या फिर कोई टेक्निकल स्किल्स हैं उस पर्टिकुलर जॉब से रिलेटेड, तो उसके लिए पर्टिकुलरली मतलब उसी के स्पेसिफाइड चीज़ों के बारे में कैंडिडेट को इक्विप करना, उसको जितने भी वहाँ पर, अ, इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह यूज़ होते हैं, मान लीजिए किसी आप जॉब करने जाते हैं, मान लीजिए फोरेंसिक लैब में ही आप काम करने जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर जितने भी टेक्निकल चीज़ें होती हैं, कोई केस आता है तो उसकी किस तरह से ओपनिंग होती है, किस तरह से उसमें एग्जामिनेशन होता है, एनालिसिस होती है, देन उसमें रिपोर्ट प्रिपरेशन होती है, तो ये सारी टेक्निकल चीज़ों के बारे में, पूरी टेक्निकलिटीज़ के बारे में स्टूडेंट को, अपने कैंडिडेट को गाइड करना, वो आपकी ट्रेनिंग कहलाती है। जैसे कि आप मास्टर्स के लास्ट ईयर में आप ट्रेनिंग पीरियड के लिए जाते हैं अपने फोरेंसिक लैब जो भी आपकी स्टेट में होती है, तो वहाँ पर आप ट्रेनिंग पर्पज से जाते हैं। ट्रेनिंग का मतलब होता है कि आप वहाँ पर जो काम होता है, जिस तरह से होता है, उन चीज़ों के बारे में वहाँ पर आपको सिखाया जाता है, तो ये चीज़ आपकी ट्रेनिंग कहलाती है। अभी यहाँ पर अगर हम टीचिंग की बात करें तो टीचिंग आपका ट्रेनिंग के कंपैरिजन बड़ा कंसेप्ट है। ट्रेनिंग से बड़ा कंसेप्ट आपका टीचिंग होता है, क्योंकि यहाँ पर जो टीचिंग होती है वो डील करती है थ्योरेटिकल एस्पेक्ट, और ट्रेनिंग जो होती है वो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन होती है थ्योरेटिकल नॉलेज की। ठीक है, टीचिंग में क्या होता है, जो भी कोई भी टॉपिक है तो वो हम सारे टॉपिक्स को कवर करते हैं। नॉर्मली टीचिंग आपका कोई भी सब्जेक्ट है, कोई भी टॉपिक है, तो उसकी जो आपकी सारी चीज़ें होती हैं उसके बारे में आपको सिखाता है, वहाँ पे क्या-क्या इक्विपमेंट्स होते हैं उनके बारे में आपको नॉलेज देता है। ठीक है, लेकिन जो एग्जैक्ट प्रैक्टिकल नॉलेज होती है वो आपकी ट्रेनिंग पीरियड में होती है, क्योंकि ट्रेनिंग पीरियड में क्या रहता है, आपका पूरा स्पेसिफाइड होके उस पर्टिकुलर जॉब के जो काम होते हैं, उस पर्टिकुलर जो भी आप जिस भी चीज़ की ट्रेनिंग लेने गए हैं वहाँ पर जो टेक्निकलिटीज़ होती हैं, जो टेक्निकल स्किल्स होती हैं, वो इंट्रोड्यूस करवाई जाती हैं एक कैंडिडेट के अंदर। वो चीज़ों के बारे में सिखाया जाता है कैंडिडेट को। बट टीचिंग ट्रेनिंग से बड़ा कंसेप्ट क्यों है? क्योंकि टीचिंग में हम हर एक टॉपिक को पूरा डिटेल में जानते हैं, उनके बारे में पढ़ते हैं, उनके बारे में समझते हैं। तो इस वजह से जो टीचिंग होता है वो ट्रेनिंग से बड़ा कंसेप्ट हो जाता है और मेन आपकी थ्योरेटिकल नॉलेज होती है। जब आपको थ्योरेटिकल नॉलेज होगी, जब आपको चीज़ों के बारे में पहले से पता हो रखा होगा, तभी आपको ट्रेनिंग में उतना हेल्प मिलेगी। क्योंकि अगर आपको पहले से बेसिक जो थ्योरेटिकल नॉलेज नहीं होगी तो उस कंडीशन में क्या होगा, ट्रेनिंग में आपको अगर कोई चीज़ बताई जाएगी तो वो आपको उतने अच्छे से समझ में नहीं आएगी। वो क्यों होगा? क्योंकि आपको थ्योरेटिकल नॉलेज नहीं है। अगर आपको ट्रेनिंग में आपको सिर्फ बेसिक बेसिक चीज़ों के बारे में बताया जाता है, वो डायरेक्टली अपने काम पर आते हैं कि यहाँ पर ऐसे ये होता है, वैसे वो होता है, कोई इंस्ट्रूमेंट यूज़ करना है तो वहाँ पर इस तरह से आपको करना होता है। अब क्यों करना होता है, ये प्रोसेस ही क्यों लगती है, या ये जो भी चीज़ें होती हैं तो वो उसके लिए आपके लिए टीचिंग की रिक्वायरमेंट होती है। तो इसी वजह से मास्टर्स आपका first semester, second semester, third semester पूरा आपका टीचिंग से रिलेटेड होता है, उसमें प्रैक्टिकल्स आप कुछ करते हैं। जो आपका फोर्थ सेमेस्टर होता है वहाँ पर हर एक जगह पर आपको ट्रेनिंग करने के लिए जाना होता है। आप वहाँ पर वन मंथ की करें, सिक्स मंथ की करें, वो आप पर डिपेंडेंट होता है। उसके अलावा आपका जो कॉलेज है, जो आपका यूनिवर्सिटी है, उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो इसी वजह से training as well as teaching दोनों का ही equal role play, equal role होता है आपकी लर्निंग में, ठीक है। तो ये आपका डिफरेंस होता है ट्रेनिंग एंड टीचिंग में। I hope आपको चीज़ें अच्छे से यहाँ तक क्लियर हो गई होंगी। और अभी हम आगे मूव करते हैं और अब हम बात कर लेते हैं जो टीचिंग है उसके क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, ठीक है। सो टीचिंग के ऑब्जेक्टिव्स की अगर हम यहाँ पर बात करें तो इसको हम तीन तरह से कैटेगराइज कर सकते हैं। और ये जो क्लासिफिकेशन है ये ब्लूम का क्लासिफिकेशन है, जिन्होंने टीचिंग और इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स के बेसिस पर इसको क्लासीफाई किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर पहला आ जाता है आपका कॉन्जेनाइटिव डोमेन। कॉन्जेनाइटिव डोमेन का क्या मतलब होता है? Development of intellectual capability. Intellectual capability का क्या मतलब होता है? जैसे कि आपने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी सुना होगा, साइबर की जो अभी आपका सब्जेक्ट होगा कंप्यूटर forensics वाला, वहाँ पर। तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का क्या मतलब होता है? मान लीजिए किसी, मान लीजिए मैं हूँ, ठीक है, तो मैंने कोई एक ऐसी रिसर्च करी जो जिसका राइट मेरे पास है, सिर्फ उस पर्टिकुलर टॉपिक का कोई भी मैंने रिसर्च करी है तो उसके बारे में सिर्फ मुझे अभी नॉलेज है, मैंने सारी उस पर रिसर्च वर्क करी है, मैंने उस पर अपनी मेहनत लगाई है, मैंने उस पर अपने पाँच छः साल जो भी खर्च करे हैं, तो उसके बेसिस पर जो हमारा रिसर्च का रिजल्ट निकल के आया है तो उस पर इंटेलेक्चुअली मेरा राइट है, मेरा पास उसका कॉपीराइट है, ठीक है।
तो वो चीज़ आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहलाती है। अगर किसी को उस रिज़ल्ट का यूज़ करना है कहीं पर, उसका कुछ भी आपको काम करना है, तो उसके लिए आपको मेरी परमिशन की रिक्वायरमेंट होगी। तो वो चीज़ आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहलाती है, क्योंकि वो जो रिज़ल्ट निकल के आया था वो मेरी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी थी। तो इस तरह से हर इंडिविजुअल की जो इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटी होती है, मतलब कि जो भी चीज़ों को आप सीखते हैं तो उसके बेसिस पर जो आपकी जो भी रिजल्ट्स होते हैं, जो आपके विचार होते हैं, जो आपके एक्सप्रेशंस होते हैं, तो वो आपकी इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटी कहलाती है, ठीक है। तो उसके बेसिस पर यहाँ पर जो टीचिंग है उसके कॉन्जनाइटिव डोमेन में यहाँ पर कुछ टर्म्स हैं आपके, जो कि आपके ऑब्जेक्टिव्स हैं टीचिंग के। तो यहाँ पर पहला है आपका नॉलेज, सेकेंड है आपका comprehension, application, analysis, synthesis and evaluation. तो नॉलेज मतलब किसी भी सब्जेक्ट के बारे में आपको नॉलेज गेन करनी, देन उसका कॉम्प्रिहेंशन करना। कॉम्प्रिहेंशन का क्या मतलब होता है कि आपने काफ़ी सारी चीज़ों को पढ़ा, पढ़ने के बाद में जो आपके अकॉर्डिंग सही चीज़ें थी, जो आपने अपने लैंग्वेज में अपने वर्ड्स में उनको लिखा, तो वो चीज़ें आपकी कॉम्प्रिहेंशन कहलाती हैं। देन उन चीज़ों को अप्लाई करना, उनका प्रैक्टिकल करना, उनको एप्लीकेशन करना, ठीक है। उसके बाद में उसकी एनालिसिस करना, सिंथेसिस करना एंड लास्ट में उसका इवैल्यूएशन करना, मतलब जो भी रिजल्ट्स आए हैं उसका इवैल्यूएशन करना, ठीक है। तो ये आपका हो गया कॉन्जनाइटिव डोमेन। नेक्स्ट अगर हम बात करें इफेक्ट अफेक्टिव डोमेन की, तो it deals with attitude, willingness to participate and ultimately incorporating the values of discipline into a way of life. तो यहाँ पर क्या है, जो अफेक्टिव डोमेन होता है ये डील करता है एटीट्यूड के साथ में, जो आपकी विलिंगनेस होती है, मतलब जो आपकी इच्छा होती है किसी चीज़ में पार्टिसिपेट करने की, और साथ में जो वैल्यूज़ हैं, जो डिसिप्लिन है, उसको अपनी लाइफ में इनकॉर्पोरेट करने की, तो वो आपका अफेक्टिव डोमेन कहलाता है। जैसे यहाँ पर क्या है, जो भी आपने चीज़ों को पढ़ा, जो भी सीखा, आपने जो भी, जो सोसाइटी से रिलेटेड जो कुछ भी आपने सीखा है, उस चीज़ का रिसीव करना, उसके बेस पर किसी भी टॉपिक को लेकर रिस्पॉन्ड करना, उसकी वैल्यू करना, उन चीज़ों को ऑर्गेनाइज करना और उसको कैरेक्टराइज करना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके टीचिंग के ऑब्जेक्टिव्स होते हैं और इसको अफेक्टिव डोमेन में इंक्लूड करा जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पर साइकोमोटर डोमेन की, तो साइकोमोटर डोमेन में क्या होता है, ये कंसर्न करता है एक्विजिशन ऑफ टेक्निकल स्किल्स, मतलब कि जो आपकी पर्टिकुलर कोई स्पेसिफाइड चीज़ों की टेक्निकल स्किल्स होती हैं उनको एक्वायर करना, उनको एक्विजिशन करना, तो ये आपका साइकोमोटर डोमेन कहलाता है, ठीक है। तो इसमें क्या आ जाता है आपका इमिटेशन, मतलब किसी चीज़ को कॉपी करना, देन मैनिपुलेशन, उसके अकॉर्डिंग उन चीज़ों को चेंज करना। देन प्रिसीजन, प्रिसीजन मतलब आपके अकॉर्डिंग उन चीज़ों को प्रिसाइज करना, उसको फिर आर्टिकुलेट करना, मतलब अलग-अलग चीज़ें आपने कर ली फिर उसको मर्ज करना और फिर उसका नेचुरलाइजेशन करना। तो ये सारे आपके साइकोमोटर डोमेन के अंडर क्लासिफाइड टीचिंग के ऑब्जेक्टिव्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपके कुछ ऑब्जेक्टिव्स थे टीचिंग के, ये मैंने आपको बता दिए हैं। आई होप समझ में आया होगा आपको। ये आपके कुछ पॉइंट्स हैं और इन पॉइंट्स को ही आपके एग्ज़ाम में लाइन बना के, सेंटेंस बना के, उसमें काफ़ी सारे, अ, पॉइंट्स डाल के उसको आपके असर्शन रीज़न वगैरह के questions बनाकर पूछा जाता है। तो इसी चीज़ों को आपको अच्छे से समझना है और फिर वहाँ पर जब थोड़ा सा लॉजिकली सोचेंगे और फिर आपको वहाँ पर एग्जैक्ट आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अभी जैसे ये टीचिंग एप्टीट्यूड बस थोड़ा ही इसमें और चीज़ें बची हैं, तो जब ये कंप्लीट हो जाएगा पूरी तरह से तो उसके बाद में हमारी जो BLOGGER की वेबसाइट है वहाँ पर आपको टीचिंग एंड रिसर्च एप्टीट्यूड के questions मिलेंगे, तो वहाँ से आप खुद की प्रैक्टिस करिएगा। वो सारे questions मैं खुद से नहीं फ्रेम करूँगी, वो सारे questions आपके प्रीवियस ईयर पेपर्स के होंगे। वहाँ पर आपको अलग-अलग, अ, जो आपके सी आपके अलग-अलग ईयर होते हैं तो वो सारे के मिक्सअप होंगे, तो वहाँ से आपको जब प्रैक्टिस करेंगे ना तो आपको और चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। ये पूरा जो टॉपिक है टीचिंग एप्टीट्यूड का ये बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। सो ये हो गया। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं और अभी हम बात कर लेते हैं टीचिंग के मैक्सिम्स के बारे में। सो मैक्सिम्स क्या है? ग्राउंड रूल या फिर फंडामेंटल प्रिंसिपल। जो आपके टीचिंग का फंडामेंटल प्रिंसिपल होता है उसको हम बोलते हैं मैक्सिम्स ऑफ टीचिंग। तो उसके बारे में यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। सो बेसिकली जो आपकी टीचिंग होती है वो सिंपल से लेकर कॉम्प्लेक्स तक होती है, नोन से अननोन होती है, सीन टू अनसीन होती है, कंक्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट होती है, पर्टिकुलर टू जनरल होती है। मतलब कि जैसे कि कोई भी चीज़ को आप सीखना स्टार्ट करते हैं तो स्टार्टिंग में बहुत सिंपल सिंपल चीज़ें होती हैं, फिर धीरे धीरे वो कॉम्प्लेक्स होती जाती हैं। स्टार्टिंग में आपको चीज़ों के बारे में पता होता है, फिर धीरे धीरे जैसे आप बढ़ते हैं तो वो आपके लिए अननोन हो जाती हैं, बट फिर आप उनको सीखते हैं तो वो फिर आपके लिए नोन होने लगती हैं। इसी तरह से देखी हुई से अनदेखी होने लगती है, मतलब सीन टू अनसीन होती, होती हैं। फिर कॉन्क्रीट से अब्स्ट्रैक्ट होने लगती हैं, पर्टिकुलर से जनरल, मतलब कोई पर्टिकुलर चीज़ है फिर आप उसको सीखते हैं तो वो आपके लिए नॉर्मल होने लगता है, जनरल होने लगता है। वैसे ही from whole to part, indefinite से आपका डेफिनेट होने लगता है, साइकोलॉजिकल से लॉजिकल होता है, एनालिसिस से सिंथेसिस होती है, एंड इंकरेजमेंट होता है सेल्फ स्टडी की तरफ। तो ये चीज़ें आपके कुछ फंडामेंटल प्रिंसिपल हैं जिसको हम कह सकते हैं मैक्सिम्स हैं टीचिंग के। इसमें कुछ एक्सप्लेन करने का है नहीं, सिंपल सिंपल वर्ड्स हैं। आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा। अगर कोई डाउट रह जाता है यहाँ पर तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। ऐसा मत सोचिएगा मैंने यहाँ पर पढ़ाकर ख़त्म कर दिया, आपको डेफिनेटली उसका रिप्लाई मिलेगा, आंसर ज़रूर से मिलेगा। तो अगर कोई डाउट है तो आप ज़रूर से लिख दीजिएगा, ठीक है। सो ये हो गया और अभी हम आगे मूव करते हैं और यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं ब्लेंडेड लर्निंग की।
ये एक थोड़ा सा छोटा सा टॉपिक है, तो ये आपके NET के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, तो इसी वजह से मैंने इसको यहाँ पर इंक्लूड कर दिया है। यहाँ पर जैसे कि आप ब्लेंडेड टर्म से समझ सकते हैं कि काफ़ी सारी चीज़ों का मिक्सचर होना, तो एक तरह से ब्लेंडेड लर्निंग का भी वही मतलब है। और इसी वजह से जो ब्लेंडेड लर्निंग होती है इसकी कोई भी क्लियर सिंगल डेफिनेशन अवेलेबल नहीं है, ठीक है। बट फिर भी यहाँ पर कुछ आपकी एक दो डेफिनेशन है जो आपकी ब्लेंडेड लर्निंग को डिफाइन कर सकती हैं। सो ब्लेंडेड लर्निंग क्या है, कंबाइन करती है आपकी ऑनलाइन लर्निंग को फेस टू फेस लर्निंग से, ठीक है। तो ये चीज़ जैसे कि आपकी ऑनलाइन लर्निंग होती है और जो फेस टू फेस लर्निंग होती है, तो जब इन दोनों चीज़ों को आप मिक्स कर देते हैं कि मतलब कभी आपकी ऑनलाइन लर्निंग हुई, कभी आपकी फेस टू फेस लर्निंग हुई, तो ये चीज़ें आपकी ब्लेंडेड लर्निंग कहलाती हैं। और जैसे कि अब तो ऑनलाइन लर्निंग में भी फेस टू फेस लर्निंग होने लगी है, तो वो चीज़ भी आपकी एक तरह से ब्लेंडेड लर्निंग ही कहलाती है। इसके अलावा it also defined as a combination of multiple approaches to pedagogy of और teaching, for example self paced, collaborative और इंक्वायरी बेस्ड स्टडी। तो यहाँ पर जो आपकी ब्लेंडेड लर्निंग है ये आपकी अलग-अलग अप्रोचेस का, ऐसा बहुत सारी अप्रोचेस का कॉम्बिनेशन होता है। जैसे कि आपकी पीडागॉजी या फिर टीचिंग होती है तो उसके अलग-अलग मेथड्स होते हैं, तो जब आप उन सारी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं तो वो भी आपकी एक तरह से ब्लेंडेड लर्निंग ही कहलाती है। और इसमें अगर हम इसके कुछ एग्जाम्पल्स की बात करें तो जैसे कि यहाँ पर आपका सेल्फ प्लेस्ड है, कोलैबोरेटिव लर्निंग है या फिर इंक्वायरी बेस्ड स्टडी होती है, तो ये सारे के सारे आपके ब्लेंडेड लर्निंग के ही एग्जाम्पल हैं। यहाँ पर जो आपकी ब्लेंडेड लर्निंग होती है इसके अगर हम गोल की बात करें तो इसका बेसिकली गोल यही होता है कि most efficient and effective instruction experience को प्रोवाइड करवाना बाय कंबाइनिंग डिलीवरी मॉडलिटीज़। जो आपकी टीचिंग की अलग-अलग मेथड्स होते हैं, जो आपकी अलग-अलग प्रोसेसेस होती हैं, उन सारी चीज़ों को मिक्स करके, उन सारी चीज़ों को ब्लेंड करके बहुत ही effective, effective and effective instruction experience को प्रोवाइड करवाना अपने लर्नर को, अपने स्टूडेंट को, तो वो आपका बेसिकली ब्लेंडेड लर्निंग का गोल होता है, ठीक है। और ये एक तरह से बहुत इंपॉर्टेंट भी हो जाती है क्योंकि आपके NET के एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन भी बन सकता है। बाकी अगर हम नॉर्मली स्टडी पर्पज से बात करें तो यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ों को अलग-अलग तरीके से सीखने का मौका मिलता है, तो इसी वजह से आपका ब्लेंडेड लर्निंग एक तरह से इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो जाता है आपकी स्टडी में, ठीक है। सो ये हो गया। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं और यहाँ पर नेक्स्ट है आपका इंडोक्ट्रिनेशन। तो इंडोक्ट्रिनेशन क्या होता है? तो ये आपका एक तरह से हाईएस्ट ऑर्डर होता है टीचिंग का। जैसे कि आपने स्टार्टिंग जो होती है स्टडी की वो न-, आपके, अ, प्री नर्सरी क्लासेस से होती हैं, देन आपका धीरे धीरे L K G, U K G आपका इस तरह से आता है, first second third tenth twelfth, then आपका बैचलर्स, फिर मास्टर्स, पी एच डी, तो ये सारी चीज़ें इस तरह से आती हैं। तो इसमें जो आपका हाईएस्ट ऑर्डर होता है उसको हम बोलते हैं, टीचिंग में जो आपका हाईएस्ट ऑर्डर होता है उसको हम बोलते हैं इंडोक्ट्रिनेशन। इसमें जो आपके बिलीव्स और आइडियाज़ होते हैं उनको इम्प्रेस किया जाता है दूसरों के ऊपर, और साथ में इसमें टीचिंग भी इंक्लूडेड होती है। मतलब कि जैसे कि आप कुछ, कुछ एक टॉपिक है तो उस पर आपने काफ़ी सारे रिसर्च करी, उसको बहुत अच्छे से डीपली नॉलेज करी, उसकी आपने प्रॉपर वर्टिकल लर्निंग करी। तो वहाँ पर जैसे कि मैंने बात करी थी वर्टिकल टीचिंग, तो वो चीज़ थी, तो उसमें आप पूरा डीपली एक पर्टिकुलर टॉपिक को अंदर तक समझ रहे थे। तो वही चीज़ यहाँ पर भी है कि जब आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर पूरा अच्छे से समझने के बाद में अपने अकॉर्डिंग अपने बिलीव्स को, अपने आइडियाज़ को, अपने रिजल्ट्स को दूसरों के ऊपर इम्प्रेस करते हैं, उसमें साथ में आपकी टीचिंग भी इंक्लूडेड होती है, तो वो आपका इंडोक्ट्रिनेशन में इंक्लूडेड होता है और ये एक तरह से आपका हाईएस्ट ऑर्डर होता है टीचिंग का। और यहाँ पर जो टीचिंग होती है वो आपकी इंडोक्ट्रिनेशन के बिना हो सकती है, बट यहाँ पर जो इंडोक्ट्रिनेशन है वो आपका टीचिंग के विदाउट पॉसिबल नहीं है, क्योंकि टीचिंग अगर आप तक आपने नहीं पढ़ी होगी, टीचिंग वाली प्रोसेस आपके साथ नहीं हुई होगी, तो उस कंडीशन में आप इंडोक्ट्रिनेशन के स्टेज तक पहुँच ही नहीं पाएंगे। बट यहाँ पर इंडोक्ट्रिनेशन स्टेज आप पहुँचे ना पहुँचे, बट टीचिंग आपका इंडोक्ट्रिनेशन से कोई रिलेशन नहीं है। टीचिंग अगर आपको करना है तो वो आप वैसे भी कर सकते हैं, बट इंडोक्ट्रिनेशन करना है तो वो आप टीचिंग के बिना नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी एक तरह से ये चीज़ें हो गई, ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स थे जो कि मैंने आपको बताए हैं। आपके NET के एग्जाम में डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई हैं। I hope यहाँ तक आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। और जो यहाँ पर हमारा आज का टॉपिक था वो भी कंप्लीट हो चुका है। और इसके बाद में जो हम नेक्स्ट टॉपिक करेंगे तो वहाँ पर हम पढ़ेंगे टीचिंग मेथड्स के बारे में, ठीक है। तो वहाँ पर काफ़ी सारे टीचिंग मेथड्स हैं और टीचिंग मेथड से आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में बहुत सारे questions बने हैं, तो उस वजह से जो हमारा नेक्स्ट वीडियो है वो भी जल्दी ही आ जाएगा, तो वहाँ पर उसको हम कवर कर लेंगे, ठीक है। तो ये हमारी BLOGGER की वेबसाइट है, यहाँ पर आपको बहुत ही जल्दी पेपर वन के भी MCQ's मिलने वाले हैं, तो यहाँ पर आप ज़रूर से विजिट करिएगा। उसके अलावा हमारे TELEGRAM CHANNEL and FACEBOOK PAGE को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारा ऐसा कंटेंट मिलता है जो मैं आपको नॉर्मली, अ, वीडियोस के फॉर्मेट में नहीं दे पाती हूँ। जैसे कोई vacancy आ गई या फिर कोई अच्छी सी पीडीएफ है तो वो सारी कंटेंट आपको टेलीग्राम पर अवेलेबल है, तो वहाँ से आप जाकर उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो ये चीज़ हो गई। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुंच जाए। पेपर वन की प्रिपरेशन वो भी अपनी बहुत अच्छी सी कर पाएँ। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। And thank you so much for joining me here.